अपके अपनी YouTube चैनल देो जिके ट्रिक्स में यहाँ पर आपके PT का मॉडल पेपर यहाँ पर सवाव कराते हैं जुकि लगातार आपको मॉडल पेपर दिया जा रहे हैं मॉर्णी में ग्यारा बजे भी आपको मॉडल पेपर दिया जा रहे हैं तो आप लोग मौर्णी में भी 11 वजेट का मोडल पेपर आप लगा सकते हैं, पेट एक्जाम की पूरी तैयारी आपकी हो रही है, तो आप लोग नए हैं, चैनल को जूर सब्सक्राइब कर लिजेगा, हर एक प्रकासन आपको मिल जाएगा, हमारे चैनल पर हर एक प्रकासन आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, दो से तीन प्रकासन आपकी खताम हो चुके हैं, याद रखेगा, है ना और लगातर आपको ऐसे ही लगबग सभी प्रकार के मॉडल पिपर यहां पर आपको मिल जाएंगे ठीक है चलिए गोडेवनेंग गोडेवनेंग सभी को गोडेवनेंग सभी को गोडेवनेंग सभी को गोडेवनेंग चलिए रेडी हैं सभी लोग भई चलिए रेडी आ ये अवाज आ रहे हैं तो चली सटार्ट करते यहां पूत धैको कोशन दिया गया है किले चुलई सुची सेकीम की साथ सुमिलिक करना है यहांपर दिया है अक्रकल क गौन के बारे में द्या खेना और इनका मिलान यहांपर आमको सइसे करना है यह कि तो अकबर ने क्या किया था जजिय कर खृफ कांब को 575 केशकी इबादत खाने की इबादेख सटापना हुई थी यहां पर देखे इसका आप वालत और बात मजहर की घृषना की तीTubeorn Leah's inclinedbi सिस्टम अपनाया था 15 82 में तो आपके पास option क्या बन रहे हैं आपके पास बन रहे हैं दी और या बनेगा c dba क्या है यहाँ पर आपका बनेगा सिम्बर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं किस ने एक तरफ ओ किसने एक तरफ संस्क्रत मुद्रालिखन के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किया था किसने एक तरफ संस्कत मुद्राले के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किया टूक आप्सन क्या हो जागा तो टूक आप्सन हो आपका भी नमबर महमूद गजनवी कौने वही महमूद गजनवी ने अपने सिकों पर एक और कलमा का संस्कात अनुवात करवाया था अन्य इसका जो आपका उप्सन है वो आपका भी हो जएगा अगला दिया गया दच्छिन बारत का प्रसिद तककोलम का युद्ध हुआ था यह बताइए जो तक कोलम का युद्ध हुआ था वो किसके मद्ध हुआ था यहाँ पर देखे आपका जो त्रीक उप्सन है वो आपका भी हो जएगा चोल के साथ और जो आपके राष्ट कूस जो आपके सा सकते इन दोनों के मद्धुआ था इसका उप्सन भी हो जएगा आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है प्रारंभीक जैन साहित निम्निकित में से किस भासा में लिखा गया था बहुत इलाजवाब कोशन आपके दिये गया है दिखे फो नमर में यहाँ पर आपका अर्द मगदी क्या यह अर्द मगदी में लिखा गया था इसका जो आपसन है तो आपका यह नमर आपकर आई जो जएगा अगला है मानव साधानों में से कुट्टे दफनाय गये थे आज़त मानव के साथ हों यहाँ पर जो कुट्टे दफनाने के प्रमार मिले है वो किसके साथ मिले है और इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि बोर्ड आप कंट्रोल की स्थापना की सद्वेशन के अंतर की गई थी बोर्ड आप कंट्रोल की स्थापना की सद्नियम की अंतर की गई यहाँ पर 6 नमर में तो 6 का जो आपसन वाप कड़ी हो जएगा पिट्स इंडिया अद्नियम 1784 के तहत बोर्ड आप कंट्रोल की स्थापना की गई थी यहाँ पर आपसन डी नमर राइट हो जएगा यहाँ पर आगे बड़ते हैं कोशन दिया गया है कि आचार विनोबा भावे की संदोलन में भाग लेने के लिए प्रतंबार गिरपतार हुए थे तो दिको सेविन को जो आपसने वापकसी होजेगा सवीने अवगया अंदोलन क्या होजेगा? सबीने अवग या अंदोलन यहाँ पर जो आपसन है आपका सी नमबर राइट हो जएगा सी नमबर बनेगा ठीक है ना और कब तो आपके 1930 में कब 1930 में यहाँ पर भाग लेने के कारण प्रतंबार की रफतार हुए थे आचार विनोबा भावे नोट करिए अच्छा कोशन आप आपको सपोर्ट आपको मिलता है हमसे और आपका भी सपोर्ट मिलना चाहिए हमें भी हाना तो सभी लोग यहाँ पर लाइक का बटन जरूर दबा दिया करें देखो यहाँ पर दिया जलिया वाला नरसंगार जो हुआ था यहाँ आपका बनेगा सी नमबर 13 अपराइल डेट गया था रद कर दिया गया था जोकि option है यहाँ पर आपका सी नमबर राइट हो जैगा क्या हो जैगा आपका सी नमबर राइट हो जैगा और आगे बढ़ते कुर्शन आप से पूछा गया है कि आप से महल वारी प्र्था में किसके साथ राजस का बंदो बस्त हुआ था तो तो किसके साथ हुआ था भी तो देखो ग्राम समदाई के साथ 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 तो रोप से उत्तरबदेश साथ में आपका मध्य प्रांत और आपके पंजाब के कुछ भागों में आपके लागू के गए थे लगबाग देखा जाए तो 30% भाग इसमें से आपका सामिल था आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है अपवाज छेत्र की दरश्टी से में सबसे लंबी नदी आपकी है अगे बढ़ ये कोशन दिया गया है अरथाथ यहां पर अगर आपको गलोब बना देते हैं तो यहां पर देखे एक रेखा यह भूमद रेखा हो गई और एक बीच से रेखा जाती है यह बाला जो पॉइंट आपको मिलेगा यह मिलेगा अ अग्ला दिया तमिलाडू में मानसुन के समान महीने कौन से हैं अर्था तमिलाडू में जो आपका है उप्सन मनेगा या पड़ी निम्बर अगला कोशन दिया गया है निम्निके द्राज्यों में से कौन से उत्तरवदेश के सीमा वरती हैं उत्तरवदेश से लगने वाले यहाँ पर आपके कौन से हैं तो देखो उत्तरवदेश में आपका राजस्थान आपका 36 गड़ और आपका जारकें लेकिन पंजाब से कोई सीमा नहीं लगी है तो आपस को जाएगा किलेर है अगर आप से देश में पहुच ले क्योंकि यह उत्तरब देश दिया भाई याद रख केगा आपवी कबी आप जल्दी वाजए में गलती कर देते हैं इस नीती की घोचरना जो मतलब यहां पर देखो आपके जो बुक्तान संतुलन है वो दो रूपर से बाटा जाता है एक तो होता है चालू खाता है और दूसरा होता है पूंजी खाता है तो जो चालू खाता होता है वो दो भाग में होता है एक दरस सिखाता होता है ठीक है ना तो यहाँ पर जो अदरस सिखाता होता है उसमें चालू खाते में नाकिवल वस्त नाकाल में की गए थी तो दिखो यापको याद होगा कि आपके 1954 के तहuego अा यहाँ पर जो आपका दियान आया था तो इसका जो आपका बनेगा वो आपका दूसरी बनेगी क्या बनेगा अप्शवन हो जेगा यहाँ पर आपका हो जएगा अगला कोशन दिया गया है गिल्ट एजड बाजार किसे सम्मदित है गिल्ट एजड बाजार किसे सम्मदित है तो देखो है यह आपके सरकारी प्रत्वूतियों जो होती उनके ब्यापार से सम्मदित है जो सरकारी प्रत्वूतिया होती है तो यहां पर जो अंसर वापका यहां पर राइट हो जएगा यहां पर आगे बढ़ते कुशन दिया गया है कि भारत सरकार के नीति आयोक जो आर्थिक नीति निर्धारन का चिंतन समू है अथा थिंक टैंग है तो नीति का पूरा नाम आप से पूचा है यहां पर 2015 में यहां पर यूजन आयोक की स्थान पर नीति आयोक गया था तो इसका होता है राष्टी भारत परिवर्तन संस्थान दिखे ऑप्सन कहां पर है आप्सन आपका भी वाला दिया है अगला दिया गया है सभी बैक्ति पंचाइती राज़िक्ति के सदस्स बन सकते है तो इससा तो नहीं है सभी बन जाएंगे फिर का पचीस वर्थ वर्थ जरूरी नहीं क्योंकि की सवर्थ होता है मतलब आपसन D हो जएगा कोई वे सभी लोग जो कई सवर्ष के आए कि पूरी कर चुके हूँ तथ राजविधान के सदस्त्यूने जाने की योगिता रखते हूँ तो ये पंचायची राज़ की सदस्ता के लिए योगिमाने जाते हैं तो आपसन देखिए क्या बन गया आपने अगर चारो आपसन पड़ा होगा तो आपका अंसर विर्कुल राइट हो जएगा या आपकर कौन सा डी नमबर आपका राइट हो गया आपसे कोई विध्यक धन विध्यक है या नहीं इसका निष्य करता है कौन कोई विध्यक धन विध्यक है या नहीं इसका निर्ड़े कौन करता है तो देखो इसका निर्ड़े किरता है आपका जो लोगसभा का अध्यच होता है काउन जो लोग सभा का अध्यच होता है आर्टिकल नमर 110 के थर्ड में ये प्रस्न उड़ता है कि कोई विद्हेग धन विद्हेग है या नहीं तो उस पर लोग सभा अगर अंतिम निर्ने दे देता है तो आपका मान नहीं होगा नहीं तो नहीं मान होगा अगला कोशन दिया गया है बिना अनुमती के कितने दिन संसत के अनुपस्टिती रहने पर किसी संसत का आयोग घोशित कर जाता है याद रेखिए अगर वो 60 दिन लगाता रहता दो महीना गयवर रहता है तो वह उसका जो संसत का पद है वह आँसे हटा दिया जाएगा हाना तो आपसन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका भी नंबर है राइट हो जाएगा ठीक है यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कोशन आपसे दिया गया है कैरन निमनिकित में से किनको विधी के सासन के प्रमुख लच्णों की रूप में मना जाता है जो विधी के सासन के प्रमुख लच्ण है वो आपके कौन से है चले यहाँ पर विधी के सासन के लच्ण में पुछा गया है 24 संबर में तो यहाँ पर देखो दिया गया है सक्तियों का पर सीमन है और इसके बाद यहां पर जो दिया है सरकार के प्रतिजन उत्तरदायू और जो आपका नागरी का दिकार है यहां पर जो अंसर होगा वो आपका सी बलेगा केवल एक दो चार एक दो चार बनेगा विदी के समझ समानता यह 14 होता है आर्टिकल नमर 14 पर सीमन हो गया एक और दो इसके बाद सरकार के प्रतिजन उत्तरदायू और सतंता और नागरिटिया पर देखी इसके बनेगा एक दो चार बनेगा मतलब जो आपका सी है वही सही होगा कौन सार एक दो चार सही होगा तीन इसमें से नहीं लेआ जाएगा ठीक है चलिए जादा कहां से लिया गया है तो यह बताएए आपका जो भादत सासर अधिनियम है 1935 का तो यहां से सबसे जादा रेड़ी है क्योंकि सबसे जादा लिया गया है यहीं से लिया गया है ठीक है यहां पर लगभग दिखा जाए तो दो सो धाराओं को इसी तरब से लिया गया ह तो रक्त जो होता है तो रक्त एक संयोजी यूताक होता है और इसके उत्पत्री भ्रून के जो आपका मीसोडर्म होता है वहाँ पर आपका होता है आपका जो मेढ़क होता है यह आपका उभैचर होता है असमतापी असमतापी मतलब यह हुआ कि यह पानी में भी रह सकता है इस थल में भी रह सकता है तो यहाँ पर देखें आपका कारिकरता है जो आपके रेक्टर होते है हना जल रेक्टर होते हैं तो उच्छ दाब बाले रेक्टर में उसको नियंत्रित करने और उसके सीतला के रूप में प्रियोग किया गया था पुर्थम बारी जल का जो प्रियोग किया गया था 1961 में आपके बंगाल में किया गया था कहां पर आपके बंगाल में किया गया था इसामानतर करम में, चले 39 नमरवे, ये लगा जाते हैं समरांतर करम में, किस करम में, जोड़ा जाता है और इसमें प्रतेक जो आपका प्रतों होता है उसमें एक विभांतर समान होता है और साथ में जब समानतर क्रम होता है तो उसमें निम्तम प्रतुरोद प्राप्त किया जा सकता है तीस कारण से उप्सन आपका भी हो जाएगा अगला दिया गया है कि हम साधारन अगर बातचीत करते हैं तो लगवग 10 से 20 DC वैल होता है तो एक साधारन बातचीत आपकी होती है ठीक है ना अगर एक कोई गद्यान से यहां कर सकते हैं कुछ महत्ति कोर्शन होगी जो कि आपकी स्किप किये गए हैं यहां पर कामाईनी के रचनाकार यहां पर 36 को अप्शन क्या हो जगा तो भी आपको उने पढ़ाया जैसंकब साथ क्या बताया है जैसंकब साथ याद रखे कामाईनी क्या है एक महा का बेहाद रखेगा अगला दिया गया है दूद का धुला होना मोहरे कर्थिन में से क्या होता है दूद का धुला होना इसका मिदलब क्या होता है निर्दोस होना या निस्कलंक होना मतलब आपका देखा जाए तो यहाँ पर प्रियोग किया जाए तो यहाँ पर आपको होगे कि आज के दोर में कोई दूद का धुला नहीं होता है आप्सन क्या हो जएगा ए नमर राइट हो जएगा निर्दोस हो जाना ठीक है आप्सन मनेगा आपका ए नमर राइट हो जएगा आगे बढ़ते हैं कुछन दिया गया है हिंदी वर्तनी के आधार पर सही वाकिका चैन करना है अरतिस संबर के अगर बात करें तो यहां पर देखो कह रहा है हिंदी वर्तनी के आधार पर तुम इसके दाम देते जाओ तुम इसका दाम देते जाओ तुम इसका दाम देते जाती इसका दाम तो देखो दिया गया है अवदी और अवदी इस बोले में एक जैसे हैं कि नहीं है ना तो यहां पर देखे अवदी मतलब होता है काल और अवदी मतलब होता है कावद शित्री की बासा मतलब यह समरूपी आपका हाफसन यह नमबर है राइट हो जाएगा कुछ लोग यह पड सब्र यहां पर देखो दिया गया है आपका दा गोल्डेन बर्ड का दा गोल्डेन बर्ड ये आपके पुर्ष्टक जो है वो ग्रीम ब्रदर्स के दोरा है किसके दोरा ग्रीम ब्रदर्स के दोरा ये आपका लिखी गई है तो आप सुन क्या हो जेगा आपका सी नमर जेगा ग्रीम ब्रदर्स के दोरा लिखी गई है वहें पर दा गोल्डेन विं तो आप कोन सी गैस ग्रीन हास घास नहीं है कौन भाज खेस चरे की देखे अगर बात करें तो unsty होता है एक अちゃordo करृष पहल recollOG नहीं होती है या रखेगा ह benzina और अगे बढ़ते कोंस दिया गया है परितंत्र के दो मूल घटक आपके जो होते हैं कौन होते हैं परितंत्र के दो मूल घटक इन में से होते हैं जो जीवी होते हैं और अजीवी अर्था जैविक और अजैविक दो ही प्रकार कितो होते हैं जैविक होते हैं और अजैविक होते हैं तो आपसन क्या हो जेगा आपका भी नंबर है राइट हो जेगा याद रिखे परतिकी तंत्र की जो परिकल्पना किया था वो आपके एजी टांसली द्वारा आपके 1935 में की गए थी आपका जो परितंत्र है अगला कोश्चन है कि पोर्ट बिलेयर की राधानी क्या है बहुत यह जो आपका अंटार्किटिका है यहाँ पर 56 नंबर में आपका भी नंबर है यह अंटार्किटिका किसी के अंडर में आपका नहीं है यहाँ पर सभी देशों के सोध संस्थान जरूर मिलेंगे लेकिन यहाँ पर कोई वी देश ऐसा दावा नहीं कर सकता है कि यहाँ प्र प्राचिन हिंदू मन्दीर है जो चत्थानों को ने से कौं सा मंदीर है तो देखो भाई आपको हमने बताया था कि ये मंदीर आपका कहलास बंदीर है कौन सापका यहाँ पर जुक कहलास मंदीर है याद रिखेगा ये मंदीर दुनिया में सबसे बड़े मंदीर एक समक मंदीर आपका है मतलब जो एलोरा की गुफाओं में एक के स्तीत है और ये एक समग मतलब वोगा काट कर बनाया गया है जो चटानों को काट कर बनाया गया है राश्टकूट एक राजा थे राश्टकूट राजा करस्ण प्रथम ने बनवाया था अगला है किस राज की अंसासित प्रदेश राज की पंचायत देश की पहली कारवन न्यूटरल पंचायत बनी है देखे भई यहाँ पर देश सकते हैं अच्छा कोशन आपका दिया है वो सकता है कोशन आपका पंचायती ब्योस्ता में पूचा जा सकता है कि जो आपका पहली पंचयत आपकी पहली पंचयत जो की कारवन नीट्रल पंचयत बनी है वो आपकी कौन सी है यह बन गई है आपकी जो जम्मू कस्मीर है option मनेगा यह पड़ी नंबर है जो आपका अभी हाली में पंचयती राध दिवस बनाया गया है 24 अप्रेल 2022 को तो इसमें पंचयती राध द वक्स्य एक प्रकार की पंडूबिव्भी है क्या है प्रकार की पंडूबिव्भी इस सद्र्मन पर कनद लॉप पडिया ग्या पकी किस विशूद्यारे में dactar meekar उतकरस्टा केंद्र योजना का सुभारम किया गया है किस विश्विद्याले में डाक्टर डंबेटकर उत्करष्टा केंद्र योजना का सुभारम किया गया है एक्सर्ट नंबर में क्या बनेगा यह आपका बनारा सिंदु विश्विद्याले है कौन है बनारा सिंदु विश्विद्याले है इसका जो आप्सन होगा वहां पर इनमर इसका राइट होजेगा और ये कब हुआ है तो 22 अप्रेल 2022 को कब हुआ है 22 अप्रेल 2022 को बनारे सिंदुविश्विद्यारे वाननसी में डाक्टर अम्बेटकर उतकर्ष्टा के इन योजना का सुभारम किया गया है अच्छा योजना है क्या तीस योजना के मुद्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश के सीमा के हिसे के रूप में 10 अप्रायल 2022 को गुजरात में किस इस्थान पर भारत पाकिस्तान सीमा दर्शन इस्थल का लोकारपन किया गया है तो चरिये तीसर डमर क्या हो जगा तो आप्सन डी हो जगा आपका नडा बेट क्या हो जगा एक केंद्री गिरा मंत्री जो आमिस साहिनोन क्या किया है 10 अप्रायल 2022 को सीमा दर्शन पर्योजना के हिस्थे के रूप में गुजरात के नडा बेट में भारत पाकिस्तान सीमा दर्शन इस्थल का लोकारपन किया है और जो नडा बेट आपका है ये उत्री गुजरात के बनास कंठा जिले में भारत पाक सीमा पर इस्थित है तो किस पर इस्थित है आपका ये भारत पाक सीमा पर इस्थित है अगला दिया गया है ये अप्रेल 2022 में यूनिस्को द्वारा वर्ड बुक कैप्टल किसे नामित यहांपर चाहसट्षड में देखिंडे और भॉल जारा जो आपका है इसे नामित किया है। यहांपर आगे बढ़ते हैं कोशन से दिया गया है कर आपसे अप्रैल WW2 में पहले समधायक पर दे रहाई का रखेगा है यहां पर दे सकते हैं कि यह समदाईक रेडियु स्टेशन है दूधवारी का रखेटन किया गया है कहाum पर यह आपका जवाब हो जगाएगा 65 नंबर में obligation B आपके गुजरात में क्या है कहाum पर आपके विर्णा पाण मुहंती कनिदन हुआ यह आपकी कौन थी यह एक लिक्का थी क्या धिए है यह लेक्का थी याद रखे इसका जो अंसर है वो आपका बनेगा आपका यह रम्रुबर इनकी जो मुरत्ती होई है और डेट याद रखेगा कि चौबिस अप्राइल को इनकी मुरत् मंगिसकर पुरुषकार दिया गया है नरेंद मोदी जी के द्वारा यह दिया गया है और यह दिया गया है आपके नरेंद मोदी और यह दिया गया है तो देखो यह पुरुषकार उन हस्तियों को दिया जाएगा जिनोंने देश और समाच के लिए इनी स्वार तस्रीवा में अपना जीवन बिता दिया है दिवंगत गाईका और भारत की स्वर कोकिला लता मंगेसकर और उनके पिता दीनानात मंगेसकर के सम्मान और उनकी स्मृति में उनके परिवार ने लता दीनानात मंगेसर पुरुषकार की सुरुषकार की सुरुषकार की सुरुषकार की अधिक जागरुकता अभयान यहाँ पर देखो सांस की शुरुआत किया है तो यहाँ पर देखो जो आपका है यह शुरुआत कैया है करनाटक सरकार ने और इस अभयान में पाम साल के कम रूम के जो बच्चे होंगे इनको नमोनिया निमोनिया का जल्द पता लगने के कारण और अधिक जागरुकता सुनिश्चित करने के लिए यह सांस रामा काप का अभियान शुरू किया गया है है चलिए यहां पर आगे बढ़ते हैं कोशन आप सिख दिया गया है कहरा आप से यह 27 अप्राइल 2022 को जमो कस्वीर में कोई जल्विध्धूत पर्योजरा को मंजूरू दी गई यहां किस नदी परिश्थीत है यहां पर जो अंसर बनेगा आपका राइट हो जएगा चीना और नदी पर है किस नदी पर है चीना और नदी पर है अगला कोशन दिया गया है अप्रायल 22 में चैंपियन साप अर्थ लाइब टाइम अचीवमेंट आवाट दिया गया है ये किसे दिया गया है चले 70 का जवाब दीजे आपका जो अमसर है 70 नंबर में और राइट क्या हो जएगा 70 नंबर का जो आपसन बनेगा इनमें से क्या हो जएगा चले भाई 70 का जो रविन्नाट टैगोर के बारे में दिया गया है हाना कोई बच्चा भागेगा नहीं किलास से क्योंकि ये गध्यान से आपके दो तीन कोईशन हारे किग्जाम में पूची जाते हैं और जो भागेगा तो समझेंगे वो कायर है हाना वो ऐसी चिनने पढ़ना चाहता है जिसको जरूरत है हाना तो कोई भागेगा नहीं एक मिनट में गध्यांस पढ़ेंगे और इसके क्वेशन भी यहां पर स्वाल करेंगे कैरे भारत गौरो भारत का गौरो बढ़ाने वाले महान भावो में रविन्ना टैगोर का इस्थान अगरन है इनका जीवन सदय प्रिनादाई थे और महान कभी कहानिकार, गीताकार, चित्रकार, संगीतकार, नाटकार और सच्चे देजभक्त थे उन्होंने आठ साल की देखो कितरे आठ साल की छोटी उम्र में कविता लिखी और काबुली वाला मास्टर साहव ओस्ट मास्टर जैसी आपकी कहानिया हमें दिया और सन 18 1878 में कानून के पढ़ाई के लिए लंदन गए थे कब 1878 में कानून के पढ़ाई के लिए लंदन गए लेकिन साहित प्रेमी रवीन नाथ जी 1880 में बिना उपाधी अर्थार बिना डिगरी लिए हुए ये वापस आ गए और प्रकति के प्रेमी रवीन नाथ जी ने सांति नि करतिन के स्थापना किया और उसका नित्र करकत्ता में रच्छा बंदन के उत्सों पर बंग भंगा अंदोलन का आरंब हुआ और इसी अंदोलन से भारत में सोदेशी अंदोलन का सुथ प्रात हुआ उनकी सब सी लोग प्री रचना थी गीतांजली जिसके लिए 1913 में इने नो सुना गांगला उनकी रचना है सर्व तोसमी प्रतिमा रखने वाले रवीना जी का निधन जो हुआ था वो साथ अगस्त निसो एक तारिस को हुआ था और जीवन जवाब का है सदेशा सदा रेडी रहेगा आईए कोशन को सवर करते हैं किया आप से कि रवीना टैगोर का ज समाच के संस्थापक रहें तो यहां पर आप कहेंगे कि ब्रह्म समाच के रहें तो आप सनापक हो जाएगा आगला दिया है रवीना टैगोर की कौन से रचना को नोबिल पर उसकार दिया गया तो यहां पर आपका होजएगा घीतान जली के लिए था ठीक है अगला कुशन चाहें यहां पर देखो आपके कुछ माध्ता पॉंट्स दिये हैं जिनको यहां पर बताना है जो प्रमुख भार्ती राग और विसिश्था तो जरुब बताइये yatार बिसी अगला है बिलावल ये रात के प्रथम पहर में गाया जाता है ठीक है तो यमन भुपाली और बिलावल ये याद रखे रात के प्रथम में आपके गाया जाते हैं अगला दिया है विहाग विहाग ये दुती पहर में गाया जाता है ठीक है देश जो आपका दिया है ये दुती पहर में गाया जाता है अगला है राग भैरो राग भैरो और राग भैरवी तो याद रिखे प्राता बेला में गाया जाने वाला राग है प्राता काल में गाया जाने वाला राग है अगला है हिंडोली राग ये बसंत तृती में गाया जाने वाला एक मधुर राग है आपका कौनसा हिंडोली अगला है राग मेग ये वर्सा रितु में गाया जाने वाला जो राग है वो राग मेग हो जागा और राग काफ ये फालकुन मास में तथा रात्री समय में गाया जाने वाला राग है अगर राग दीपक की बात करें तो दीपक प्रजुरित करने वाला ये र रंगुली जो आपके एक किस राज से है तो रंगुली आपका समंधी थे आपके महारास्ट से है मेहंदी कहां लगाते हैं तो भई मेहंदी वाले बाला जी कहां पर है भई बताइए मेहंदी वाले जो बाला जी वह आपके कहां पर है तो आपके राजस्थान में है अगला है साथिया, तो वही साथी साथ निभाना, गुजर मत जाना, क्यों वही, साथी साथ निभाना, गुजर मत जाना, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा, अगला है मांडा, तो मांडा जो आपका है कहां से है, तो आपके राजस् तो यह बिहार और जहार्खणड में गुदना, आपका गुदना जानते हो ना, हाथ में गुदा लेते हैं अपने हस्वार्णा का नम हाना और अगला है आपना तो आपना ये पहाड़ी छेत्र में है, तो ये एक याद रखेगा कि अर्पना और आपना दूनों में अंतर आपका है जिसे अर्पन है आपका बिहार और आपना जो आपका है पहार यहां से एक कोशन है वो आपका बनता ही बनता ही हना तो चलिए फिर आज की क्लास यही रखी जाती है दन्नवाद सभी को जैहिन सभी को बंदे मातरम